नमस्कार, स्वागत है आपका HCN News में और मैं हूं आपके साथ सिमरनजीत कौर। भारत में जहां कोरोना वायरस की दूसरी लहर धीमी पड़ती नजर आ रही है, पर डेल्टा वेरिएंट का खतरा अभी भी नहीं टला है। इसमें पहले की गई स्टडीज में बताया गया है कि डेल्टा वेरिएंट काफी संक्रमित है। वैज्ञानिक अध्ययन ने बताया है कि कोरोना का डेल्टा वेरिएंट लक्षण दिखाने से पहले ही दूसरों को संक्रमित कर रहा है। वहीं तीसरी लहर आने में लगभग एक महीना भी बाकी नहीं है और ये लहर इतनी खतरनाक हो सकती है कि एक दिन में 5 लाख से ज्यादा केसेस सामने आ सकते हैं। देश में बीते 24 घंटों में कोरोना के 25,467 नए मामले सामने आए हैं। वहीं डिस्चार्ज होने वालों की संख्या 39,486 रही, 354 लोगों की मौत हो गई। महाराष्ट्र में एक दिन में 3,643 कोरोना पॉजिटिव केसेस सामने आए हैं। 6,795 लोगों ने इस महामारी को मात दी, साथ ही 105 लोगों ने इससे अपनी जान गंवा दी। केरला में भी बीते दिन 13,385 लोग संक्रमित पाए गए हैं। वहीं 21,942 लोग रिकवर भी हुए हैं, जबकि 90 लोगों की मौत हो गई। उत्तर प्रदेश में भी 7 नए मामले दर्ज किए गए हैं। इस दौरान 18 लोग ठीक भी हुए हैं। देश की राजधानी दिल्ली में 17 लोग कोरोना पॉजिटिव मिले पिछले 24 घंटों में। इस दौरान 41 लोग ठीक भी हुए हैं। कर्नाटका में बीते दिन 1151 नए मामले दर्ज किए गए। वहीं 1442 लोगों ने कोरोना को मात दी, जबकि 10 लोगों ने अपनी जान गंवा दी। कोरोना की लेटेस्ट अपडेट के लिए बने रहें हमारे साथ और देखते रहें HCN News. धन्यवाद।